अम्बे अम्बिके अम्बालिके नमान यतिकश्चन ससथ्यश्वक सुभद्रिकाम कामपीलवासि नीम जिन्हें अम्बा अम्बिका और अम्बालिका जैसे विभिन नामों से पुकारा जाता है जो सुभद्रिका और कामपिल वासिनी जैसे नामों से जगत में विख्यात है हम सब उस मां अम्बा के प्रतेक रूप को प्रणाम कर उनका आवाहन करते हैं तालुका दाता जिला बनासकाथा राज्य गुजरात यहीं अम्बिकावन में आरासुर की पहाडियों के दक्षन पश्चिम में अरावली की पुरानी पहाडियों में गब्बर परवत पर विद्यमान है अम्बा जी माता का ये मूल पवित्र स्थान जो ब्रह्मान्ड की सर्वोच ब्रह्मान्डिय शक्ति का उद्गम स्थल है देवी पुरान में वरनित मां शक्ति के 51 शक्ति पीठों में से एक इस प्राचीन मंदिर में करोणों शद्धालु मां अम्बा का आशिरवाद लेने आते हैं इन शक्ति पीठों के बनने के संदर्ब में अनेक पौरानिक कथाएं जनमानस में प्रचलित हैं उन्ही में से एक कथा है प्रजापति दक्ष और मां सती की एक बार प्रजापति दक्ष ने संसार का पूर्ण रूप से संचालन करने हेतु एक सभा बुलाई उस सभा में सभी देवी देवताओं के साथ ब्रह्मा, विश्णु और महेश भी उपस्थित थे प्रजापती दक्ष के आगमन पर सभी उपस्थित देवताओं ने अपने स्थान पर खड़े होकर उनका आदर किया परंधु भगवान शिव ने ऐसा नहीं किया इस बात से कृद्ध होकर महराज दक्ष ने कहा शिव, मेरे आगमन पर सभी उपस्थ देवताओं ने अपने स्थान पर खड़े होकर मेरा अभिनंदन किया लेकिन तुम ने ऐसा न करके मेरा अपमान किया है तुम जैसे मुंदधारी, गले में नाग को लपेटे, शरीर पर शम्षान की भस्म लपेटे प्रेट को तो इस सभा में बुलाना ही नहीं चाहिए था परन्तु मेरे दामाद होने के कारण तुम्हें इस सभा में बैठने की अनुमती में ले ये सब ग्यात होते हुए भी तुम्हारा यहद और व्यवहार हमें सुईकार नहीं है हे प्रजापती, अगर आपको ऐसा लगता है कि मैंने खड़े ना होकर आपका अपमान किया है तो मैं शमाप्रार्थी हूँ आप मेरी अर्थांगनी सती के पिता हैं मैं भला आपका अनादर कैसे कर सकता हूँ मेरे हृदय में आपके लिए सदैव आदर एवं प्रेम ही है तुम अपने प्रपंचों से मेरी पुत्री सती को भ्रमित कर सकते हो शिव परन्तु मुझे नहीं मैं अभी तुम्हें इस दुराचार का दंड दूँगा जाओ, मैं तुम्हें श्राप देता हूँ शिव कि इस संसार में अब जब भी कोई यग्य का आयोजन होगा तुम सभी यग्यों से बहिश्क्रित रहोगे तुम्हें किसी भी यग्य में पूजा नहीं जाएगा प्रजापती दक्ष के इस श्राप से तो मानो जैसे पूरे संसार में पूजा पाठ करना ही निशेद हो गया था शिव की आराधना किये बिना भला कोई यग्य कैसे आयोजित कर सकता है तब नारद मुनी अपने भ्राता दक्ष को समझाने उनके पास पहुंचे और उनसे कहा नारायन नारायन भ्राता दक्ष क्रोध के वशिभूत आपने तो देवों के देव महादेव को ही श्राप दे दिया ऐसा लगता है कि संसार में ना तो अब पूजा पाठ होंगे और ना ही अग्य होंगे क्योंकि महादेव की आराधना किये बिना तो सब पूजन विधान अधूरे ही रहेंगे यह केवल आपका ब्रहम है भ्राता नारत केवल ब्रहम आपको और समस्त संसार वासियों को अगर ये ब्रहम है कि उस अग्होरी शिव के बिना पूजा पाठ या यग्य नहीं हो सकते तो मैं स्वयम ही एक यग्य का आयोजन कर सभी की शंकाओं पर पूर्ण विराम लगा दूँगा नारायन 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 प्रजापती दक्ष ने कनखल में एक उत्तम यग्य का आयोजन किया उस यग्य में सम्मिलित होने के लिए प्रजापती ने ब्रहमा, विष्णु, इंद्र एवं सभी अन्य देवी देवताओं को आमंत्रित किया परंतु अपनी बात सिद्ध करने हेतु उन्होंने भगवान शिव और सती को निमंत्रन नहीं भेजा जब सती को ये ग्यात हुआ तो वो स्वैम ही यग्य में सम्मिलित होने एवं अपने पिता से मिलने कनखल जा पहुंची सती को देखकर प्रजापती दक्ष क्रोधित हुए और उन्होंने अपनी ही पत्री का तिरस्कार करते हुए कहा जब तुम्हें और तुम्हारे शिव को निमंत्रन ही नहीं दिया गया तो तुम इस यग्य में क्या करने आई हो सती यह उत्तम यग्य है जाओ यहां तुम्हारी या तुम्हारे शिव के लिए कोई स्थान नहीं है पिताश्री आप मेरी स्वामी शिव की निंदा बंद करें आप ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं कि बिना शिव की आराधना किये कोई यग्य सफल भी हो सकता है अगर आप ऐसा सोचते हैं तो यह आपकी बहुत बड़ी भूल है पिताश्री, बहुत बड़ी भूल भूल? कैसे भूल? इस यग्य में जिन देवताओं को उपस्थित होना चाहिए था वे सभी यहां उपस्थित हैं यहां संसार को प्रहमित करने वाले तुम्हारे अगोरी शिव की कोई आवशक्ता नहीं है पिताश्री मैं फिर कहती हूँ कि शिव निंदा बंद करे मुझे लज्जा आती है यह कहने में कि मैं आपकी पुत्री हूँ मैं, मैं अब इस देह में रहकर आपकी पुत्री बनना अस्वीकार करती हूँ मैं अभी इस अगनिकुंद में कूद कर अपनी देह का प्याग करती हूँ अपमान से पीडत सती ने अगनिकुंद में कूद कर प्राणा हुती दे दी सती की मृत्य का वृत्तांत जानकर क्रोधित शिव ने प्रलयंकारी तांडव प्रारम किया चाटवी, Galadjala, प्रवाः, पावितास्तले, गलेव, लंब लंब लंबतां, भुजंद, तुंद, मालकां, घमत्तमट्पनि, नादवत्वर्वयःं, चकारचंद, कांदवं, शिव शिव शिव, शिव दांदवरत शिव यग्यस्थल पर पहुचे और सती की दिव्य देह को अपने हाथों में उठाकर चारों दिशाओं में विजरन करने लगे प्रिथ्वी समेद तीनों लोक व्याकुल हुए तो भागवान विश्ण ने अपने सुदर्शन चक्र से सती की दिव्य देह को 51 भागों में विच्छिन कर दिया धर्ती पर जिन 51 स्थानों पर देवी सती के अंग कटकर गिरे वे सभी स्थान शक्ति पीठ बन गए तंत्र चूडामणी में वर्णान मिलता है कि देवी सती का रिदय गब्बर परवत पर इसी स्थान पर गिरा था जहां आज ये प्राचीन मंदिर स्थापित है 999 सीड्या चड़ने के बाद भक्त गब्बर परवत की चोटी पर पहंचते हैं जहां मांबा की अखंड जोत जो सदियों से प्रजलित है शद्धालू उसके दर्शन करते हैं इस पराचीन मंदिर में मांबा जोत स्वरूप विराजमान हैं दिव्य जोत के साथ साथ गब्बर परवत पर मांबा के पदचिन एवं रधत चिन भी विद्यमान है प्रित्वी पर स्थापिद देवी के ग्यावन शक्तिपीट ब्रह्मान ये शक्ति के केंद्र माने जाते हैं वैसे तो अधिकांच शक्तिपीट भारत में ही स्थित हैं परंतु इन में से कुछ विदेशों में यानि बांगलादेश, नेपाल, पाकिस्तान, श्री लंका और तिब्बत में भी स्थित हैं प्रत्य एक शद्धालू की ये मनों कामना होती है कि वो इन 51 शक्तिपीटों के दर्शन कर सके परंतु वर्तमान समय में इन 51 शक्तिपीटों के दर्शन करना हर किसी शद्धालू के लिए संभव नहीं है इस असुविदा के निवारण हे तु या कहें शद्धालू की 51 शक्तिपीटों के दर्शन की मनों कामना भी इस धाम पर पूर्ण हो जाती है गब्बर परवत की तीन किलोमेटर की परिक्रमा में 51 शक्तिपीटों के मूल मंदिरों की प्रतिक्रितियों की प्राण प्रतिष्ठा की गई है ये सभी मंदिर मूल मंदिर की प्रतिलिपी हैं और इन में वैसे ही पुजा अर्चना की जाती है जैसे के मूल मंदिर में होती है मां आध्यशक्ति के वैसे तो अनेक रूप हैं लेकिन श्री आरासुरी अंबाजी से जुड़ी एक और कथा जनमानस में प्रचलित है जिसमें मां के दिव्य महिशासुर मर्दिनी के रूप का उलेक है देवी भागवत पुराण में वर्नित ये कथा है महिशासुर की जिसका संगहार मां शक्ति ने किया था महिशासुर ने ब्रह्मा जी को प्रसंद कर उनसे वर्दान प्राप्त किया कि उसे कोई भी मनुष्य, पशु या देव नहीं मार सकता वर्दान मिलते ही जब महिशासुर ने तीनों लोक में हाहाकार मचा दिया वो अत्याचार का जीवन्त प्रतिमान बन चुका था मेरी शक्तियों के समक्ष अब कोई भी देवता या मनुष्य, मुझे परास्त नहीं कर सकता ब्रहम्मा जी के वर्दान से तो मैं अब काल को भी चुनोती दे सकता हूँ मैं अजय हूँ, मैं अमर हूँ, मैं महिशासुर हूँ, महिशासुर महिशासुर के आतंक को रोकने के लिए भगवान ब्रहमा, विश्णु और महेश ने सर्वोच्च मूल ब्रहमांडिय शक्ति महादेवी आध्य शक्ति की पूजा की, जिससे देवी शक्ति ने दस हाथों सहित देवी दुर्गा का सुन्दर रूप धारण किया। लगातार नौ दिन और रात तक चले इस युद्ध के अंतिम दस्वें दिन मा दुर्गा ने अपने पवित्र खडग से महिशासुर का वद किया। और महिशासुर मर्दिनी के नाम से जगत में विख्यात हुई। आगीरिनन्दिन्दि दुमेधनी विष्वबे नोधनी नंदि दुने। इरवर भिल्द सिरोधे निवासे निविष्णु विलासे निजिष्णु नुपे भगवदी है सिदि थंद कुदुन्धुनि भूरी कुदुन्धुनि भूरी गुर्दे जय जय है महिशासुर मरदिनी रम्यकबरदिनी शेलुसुते हो जय जय है महिशासुर मरदिनी जय जय है महिशासुर मरदिनी के वातसल्य रूप को मां अंबा माना जाता है गब्बर परवत से लगभग पांच किलोमेटर दूर मां अंबा का नवनिर्मित निजमंदिर भी स्थापित है वैसे तो ये मंदिर बारा सौ वर्ष पुराना है परंतु वर्ष 1975 में इस मंदिर परिसर के पूर्ण जीर्णो धार का कार्य आरंब हुआ ये मंदिर अपनी सुंदर वास्तुकला एवं भारतिय पारंपरिक संस्कृति के लिए भी व्यापक रूप से प्रशनसित है अद्भुत नकाशी से परिपूर्ण इस मंदिर के एक सो तीन फीट के शीर्ष पर एक स्वर्ण कलश स्थापित है ये स्वर्ण कलश आरासुर पहाड़ियों की खतानों से लाए हुए संग्य मर्मर से बना है जिसे सोने से मणवाया गया है हवा में लहराता मामबाजी का द्भज और उसके साथ राजसी त्रिशूल भी मंदिर के शीर्ष पर सुशो भित है ये भारत का एक मात्र शक्ति पीठ है जहां लगभग 358 स्वर्ण कलश मंदिर की शोभा बढ़ा रहे हैं देवी शक्ति को ब्रह्मान के सर्वोच न्यंत्रक के रूप में माना जाता है श्री आरा सुरी माता अंबा जी के निज मंदिर में देवी की कोई मूर्ती या चित्र नहीं है बलके मंदिर की भीतरी दीवार में गोख जैसी एक गुफा है जिसमें संग मरमर से निर्मित एक पवित्र वीशायंत्र स्थापित है ये भी मान्यता है के ये वीशायंत्र नेपाल के मूल यंत्रों और उज्जैन शक्ति पीठों से भी जुड़ा हुआ है इस वीशायंत्र में इतना तेज है के इसकी पूजा यहां के पुजारी आज भी आँखों पर पट्टी बांध कर करते हैं निजमंदिर के पवित्र गोख में विराजवान देवी शक्ति को एक दिन में तीन रूपों में सजाया एवं पूजा जाता है प्राथकाल में मामबे के बाल रूप को प्रसाद के रूप में बाल भोग के साथ पूजा जाता है तो दोपहर को सोने के थाल में राजभोग प्रसाद के साथ यौवन रूप की पूजा की जाती है सायंकाल में सायं भोज के साथ प्रोड़ रूप में उन्हें पूजा जाता है मुख्य मंदर में स्थापित मांबा की चांदी की पादुका हो या मां के गोख के ठीक सामने देवी के पवित्र सिंह की मूर्ती हो, भक्त शद्धाभाव से अपना शीश जुकाते हैं। शद्धालू मां के शेर को कंकु पूजा करके पूजते हैं। इसी निजमंदिर के सामने चाचर चौक है, जहां एक अखंड जोत आज भी प्रज्वलित है। पौरानिक कथा के अनुसार इस अखंड जोत को मांबा के भक्त अखेराज ने प्रज्वलित किया था। हर युग में मांबा ने अपने भक्तों का उद्धार किया है और उन भक्तों में मर्यादा पुर्षोत्तम प्रभूश्री राम का नाम भी आता है। त्रेता युग में घटित ये किम्वदंती आज भी यहां सुनाई पड़ती है। माना जाता है कि सीता माता की खोज करते हुए भगवान श्री राम और लक्ष्मन अरबुदा के जंगलों में आये थे। यहां उनकी भेंट रिशी श्रिंगी से हुई। रिशी श्रिंगी ने ही श्री राम को देवी शक्त की आराधना करने के लिए प्रेरित किया। मर्यादा पुर्शोत्तम भ़वान श्री राम ने जब देवी की आराधना की तो मामबा ने उन्हें दर्शन दिये। हे राम, मैं तुम्हारी आराधना से प्रसन्न हूँ। बोलो, तुम्हें क्या वर्दान चाहिए। हे जगत जननी, हे सर्वेश्वरी, आपका दर्शन प्राप्ट करना ही मेरे लिए सबसे बड़ा वर्दान है। आप सर्व्यापी हैं, सब जानती हैं। अगर आप मुझे कोई वर्दान देना चाहती हैं, तो कुछ ऐसा वर्दान दीजे, जिससे इस संसार का कल्यान हो सके। हे दशरत नंदन, मुझे ग्यात है कि आप इस भूलोग पर क्यों अफ्तरित हुए हैं। मैं आपको दिव्य अजय बान प्रदान करती हूं। यह बान अचूख है। आप इससे जिस भी प्राणी पर प्रहार करेंगे, उसकी मृत्यू निश्चित है। मान्यता है कि इसी अजय बान से श्री राम ने रावन का वद किया था। श्री आरासुरी माता अमवाजी मंदिर के ठीक पीछे समर्पित अजय माता मंदिर स्थित है। यहां से लगभग आठ किलोमेटर की दूरी पर कोटेश्वर महदेव का एक प्राचीन मंदिर विद्यमान है। आज भी ही ऐसा विश्वास है कि रामायन के रचईता महर्शी वालमी की का एक आश्रम इसी स्थान पर स्थापित था। यह बावन स्थान वैदिक कुआरी नदी सरस्वती के उद्गम स्थल के रूप में भी जाना जाता है। आस्थाएं युगों के महासागर लांगती हुई समय की धार पर अनवरत यात्रा करती हैं। अंबा मां के इस पावन धाम का महत्मे भी त्रेता को लांग कर द्वापर तक चला आया। माननिता है कि गब्बर परवत पर ही भगवान श्री कृष्ण का मुंडन हुआ था। इसी माननिता के चलते आज भी श्री आरासुरी माता अंबाजी मंदिर के पीछे स्थित मान सरोवर कुंड में लोग मुंडन संसकार के लिए आते हैं। महा भारत ग्रंथ में भी इस दिव्य स्थान का वरनन मिलता है। ऐसा कहा जाता है कि राजकुमारी रुकमीनी ने भाद्रपद की पूर्णिमा के दिन गब्बर पाड़ी पर श्री कृष्ण से विवाह करने के लिए मांबा की आराधना की थी। मांबा ने प्रसन होकर उन्हें श्री कृष्ण की अर्धांगिनी होने का आशिरवात दिया था। ऐसी मान्यता है कि इस प्रसन के पश्चात ही इसी दिव्य स्थान पर पहली बार नवरात्री पर्व गुजराती गर्बाशैली में मनाया गया था। चैनली के आशिर गाव था। आगहुरी मिरी मंगर गाव हूँ तरी रुक बनी लिये आवत है तरी रुक बनी लिये आवत है ये आनंद जदू पुल ही सुनाव हूँ अलिरुक्वनिये आवत ले अलिरुक्वनिये आवत ले आवहुरी अमबाजी में भाद्रपत पूर्णिमा के शुब अवसर पर बहुत बड़े मेले का आयोजन होता है साथ दिन तक चलने वाले इस मेले के दोरान देश-विदेश से आने वाले शुद्धालूओं का आकड़ा 25-30 लाख तक महुँच जाता है इस अवसर पर पूरे मंदिर परिसर और अमबाजी गाउं का श्रिंगार किया जाता है इस देवस्थान की दिव्यता को संगरक्षित करने के लिए वर्ष उन्नी सो अट्धावन में श्री आरासुरी अमबाजी माता देवस्थान ट्रस्ट की स्थापना हुई तब से लेकर आज तक गुजरात सरकार एवं देवस्थान ट्रस्ट ने मंदिर के रखरखाव से लेकर तीर्थ यात्रियों के लिए